Walcium D three nano shot solution जो है इसके बीच में Cholecalciferol 60,000 international unit present होता है। Cholecalciferol या फिर जिसको कि विटामिन डी थ्री भी बोलते हैं और जो कि एक फैट सॉल्युबल विटामिन है और जो कि बॉडी को जो है एक तरह से हेल्प करता है कि वो कैल्शियम और फास्फोरस को जो है फूड से और सप्लीमेंट से एब्जॉर्ब कर सके। तो ये जो vitamin D three oral solution जो है तो ये हमारी ओवरऑल हेल्थ को भी प्रमोट करता है और साथ में ही वेल बीइंग को भी प्रमोट करता है। ये जो मेडिसिन जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है एक तरह से उन पर्सन्स को जिनके बीच में विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है या फिर कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो जाती है। तो ये जो मेडिसिन जो है तो ये बॉडी को एक तरह से प्रिपेयर करती है कि वो अलग अलग तरह की इन्फेक्शन से जो है वो फाइट कर सके और साथ में ही एक हेल्थी इम्यून सिस्टम को भी सपोर्ट करने में मदद करती है। और साथ में ही जो हमारी बॉडी को जो है हेल्प करता है कैल्शियम और फास्फोरस को रिटेन करने के लिए और साथ में ही ये बहुत ज़्यादा असेंशियल होता है हेल्थी बोन्स की जो है मेंटेनेंस के लिए और बिल्डिंग के लिए। और उसके साथ में ही ये जो है रिसाइकल कर देता है जो कैल्शियम होता है जनरली जो एक्सक्रिएट हो जाता है किडनी से, तो उसको रिसाइकल करने में भी ये जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और साथ में ही जो हेल्थी बोन्स होती हैं तो उनको मेंटेन करने में जो है मदद करता है, जो टीथ होते हैं तो उनको भी मेंटेन करने में मदद करता है। ये मेडिसिन जो है ये ओरल हेल्थ और हाइजीन को जो है ये सपोर्ट करती हैं और जो रिस्क जो होते हैं टूथ डीके के, मीन दांत टूटने के जो रिस्क जो होते हैं तो उनको कम कर देते हैं, या फिर जो गम्स के बीच में प्रॉब्लम जो होती है तो उसको भी ये कम कर देते हैं। अगर किसी भी पर्सन को जो है विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है तो उसके बीच में जो है जो बोन्स की डेंसिटी होगी तो वो जो है लॉस हो जाएगी और साथ में ही ऑस्टियोपोरोसिस जो है उसके बीच में देखा जा सकता है। ऑस्टियोपोरोसिस जो है एक बोन की जो है डिजीज है जिसके बीच में बोन्स बहुत ज़्यादा एक तरह से वीक हो जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं और जल्दी से जो है एक तरह से टूट सकती हैं क्योंकि बोन की डेंसिटी जो है उन कंडीशंस के बीच में कम हो चुकी होती है। या फिर फ्रैक्चर्स जो हैं वो देखे जा सकते हैं हड्डियों के बीच में, या फिर रिकेट्स जो है वो हो सकता है अगर किसी भी पर्सन्स को जो है विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है तो इनमें से कोई भी कंडीशन जो है उसके बीच में देखी जा सकती है। तो vitamin D three oral solution sixty thousand international units जो है तो ये बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है अगर हम लोग जो है बोलेंगे ट्रीटमेंट के तौर पे या फिर बचने के लिए जो अलग अलग तरह की जो कंडीशंस होती हैं जैसे कि ऑस्टियोमलेकिया आ गया या फिर रिकेट्स आ गया, तो ये क्या है कि एक डिजीज़ है जिसके बीच में जो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बोन्स हो जाती हैं और वीक जो है बोन्स हो जाती हैं, क्योंकि जो है यहाँ पे क्या होता है कि विटामिन डी की जो है बहुत ज़्यादा डेफिशिएंसी हो जाती है, जिस वजह से जो है उनके बीच में ऑस्टियोमलेकिया या फिर रिकेट्स जो है वो देखा जाता है। या फिर बैक पेन जो है उन कंडीशंस के बीच में होती है अगर किसी को जो है विटामिन डी की जो है कमी हो जाती है, या फिर ऑस्टियोपोरोसिस जो है वो देखा जा सकता है, या फिर फ्रैक्चर्स जो है देखे जा सकते हैं, या फिर मसल्स के बीच में बहुत ज़्यादा वीकनेस जो है वो देखी जा सकती है, या फिर हाइपोपैराथायरॉयडिज्म जो है वो देखा जा सकता है। इसके बीच में क्या होता है कि जो पैराथायरॉयड ग्लैंड्स जो होते हैं तो वो बहुत ज़्यादा कम जो कैल्शियम का लेवल होता है तो उसको जो है वो बनाते हैं, और जिससे कि मसल्स के बीच में क्रैम्प्स जो है वो आ सकते हैं, स्पैसम जो है वो देखा जा सकता है पर्सन्स के बीच में, या फिर जो है ये मेडिसिन जो है अगर किसी के बीच में ब्लड के बीच में कैल्शियम का लेवल बहुत ज़्यादा कम है तो उसको भी ट्रीट करने में जो है ये मदद करता है, या फिर लेटेंट टेटने का केस है तो उस कंडीशंस के बीच में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। लेटेंट टेटने जो है ये एक ऐसी मसल डिजीज होती है जिसके बीच में क्या होता है कि कैल्शियम का जो लेवल जो होता है बॉडी के बीच में वो कम हो जाता है, जिसके बीच में बॉडी के बीच में क्रैम्प्स स्पैसम जो है वो देखा जाता है, और जनरली हैंड्स, फीट्स और लैरिनिक्स के बीच में जो है देखा जाता है। तो जी मेडिसिन जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है डेवलपमेंट में और साथ में ही स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने में बोन्स को, और जो रिस्क जो होते हैं बोन्स के बीच में फ्रैक्चर्स के फ्यूचर में होने के चांसेस जो होते हैं तो उनको कम कर देते हैं। विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है किसी भी पर्सन के बीच में तब होती है जब उसकी बॉडी के बीच में विटामिन डी का लेवल जो है वो कम हो जाता है, और ये जो है इनएडिक्वेट न्यूट्रिशन की वजह से हो सकता है, इंटेस्टाइनल माल एब्जॉर्प्शन की वजह से जो है हो सकता है, या फिर वो सन के एक्सपोजर में ना आता हो, मीन रोम के बीच में ही ज़्यादातर रहता हो और सन के डायरेक्ट एक्सपोजर में जो है वो नहीं आता हो, धूप में डायरेक्ट नहीं जाता हो, तो उस दौरान भी जो है उसके बीच में विटामिन डी की डेफिशिएंसी देखी जा सकती है। तो हमारी बॉडी जो है वो विटामिन डी को जो है खुद ब खुद भी बनाती है। अगर कोई पर्सन जो है वो धूप में खड़ा हो जाए कुछ समय के लिए तो उसकी बॉडी के बीच में खुद ब खुद जो है विटामिन डी जो है वो बन जाता है। ऐसा पर्सन जो कि बहुत ज़्यादा कम धूप में जाता हो या फिर किसी पर्सन की एज बहुत ज़्यादा हो चुकी है तो कोई भी फैक्टर जो है हो सकता है और उससे जो है उसके बीच में विटामिन डी की डेफिशिएंसी देखी जा सकती है। तो जी मेडिसिन जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है जो मसल्स के बीच में पेन होती है उसको रिड्यूस करने के लिए, और साथ में ही जो थकान होती है या फिर जो स्ट्रेस जो होती है तो उसको भी ये दूर कर देती है। जी मेडिसिन जो है जो एक बहुत ज़्यादा असेंशियल सप्लीमेंट्स हैं उन पेशेंट्स के लिए जिनके बीच में डायबिटिक कॉम्प्लिकेशन जो है वो देखी जाती हैं या फिर कार्डियोवास्कुलर डिजीज जो है होती हैं। तो vitamin D three oral solution जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है कैल्शियम के लेवल को ब्लड के बीच में मेंटेन करने के लिए, और साथ में ही बोन को जो है ये स्ट्रेंथनेस प्रोवाइड करता है, बोन की स्ट्रेंथ को जो है ये बढ़ा देता है, और साथ में ही बॉडी के बीच में जो जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं तो उनसे भी बचाता है, और जो रिकेट्स जो है बच्चों के बीच में देखा जाता है तो उससे भी जो है ये बचाता है, और साथ में ही आप लोगों के मूड को, स्लीप को जो है ये एनहांस कर देता है, बढ़ा देता है उसको। Cholecalciferol जो है ये एक स्टीरॉयड हार्मोन है और जो कि स्किन के बीच में प्रोड्यूस्ड होता है जब कोई भी पर्सन जो है अल्ट्रावायलेट लाइट के डायरेक्ट एक्सपोजर में जाता है, या फिर कोई पर्सन जो है इसको फूड से भी जो है ऑब्टेन कर सकता है।
तो ये जो Cholecalciferol जो है ये एक प्रोविटामिन होता है और जो कि कन्वर्ट हो जाता है विटामिन के बीच में जब इसको जो है इनटेक किया जाता है, जब इसको यूज किया जाता है तो उसके बाद जो है प्रोविटामिन से विटामिन के बीच में कन्वर्ट हो जाता है और जो कि बहुत ज्यादा हेल्प करता है ब्लड के बीच में कैल्शियम और फास्फोरस के लेवल को मेंटेन करने के लिए और साथ में ही मिनरल्स को जो है मेंटेन करने के लिए बोन्स के बीच में। आप लोग जो है अपनी बोन्स की स्ट्रेंथ को जो है बढ़ा भी सकते हैं रेगुलर एक्सरसाइज के द्वारा, या फिर एक अच्छा हेल्थी खाना खा के भी आप लोग जो है इसको इम्प्रूव कर सकते हैं, जिसके बीच में जो है कैल्शियम और विटामिन डी जो है वो होने चाहिए उस डाइट के बीच में। और साथ में ही आप लोगों को अल्कोहल की कंजप्शन को जो है ये कम कर देना है और टोबैको की कंजप्शन को भी कम कर देना है। Vitamin D3 Oral Solution जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बोन्स की हेल्थ के लिए, ये आप लोगों के इम्यून सिस्टम को जो है सपोर्ट करता है और साथ में ही ब्रेन्स को, नर्वस सिस्टम को जो है ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है और जो इंसुलिन का लेवल होता है तो उसको भी रेगुलेट करने में जो है ये मदद करता है। तो ये विटामिन डी थ्री जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हेल्थी हार्ट और ब्लड वेसल्स के लिए भी। अगर किसी भी पर्सन को जो है विटामिन डी की जो है डेफिशिएंसी हो जाती है तो उस पर्सन के बीच में जो रिस्क जो होते हैं डायबिटिक्स मेलाइटस वन के, या फिर हाई ब्लड प्रेशर्स के, डिप्रेशंस के, या फिर कैंसर्स के, ऑस्टियोपोरोसिस के चांसेस जो है उसके बीच में बढ़ जाते हैं। तो आप लोगों को जो है इस मेडिसिन को किस तरह से जो है यूज करना है, तो आप लोगों को जो है एक हफ्ते में जो है एक ही बार जो है आप लोगों को जो है इस मेडिसिन को जो है यूज करना है। फिर नेक्स्ट वीक में आप लोग जो है इसको यूज कर सकते हैं। तो एक वीक में आप लोगों को सिर्फ एक ही बार जो है इसको यूज करना है और खाना खाने के बाद जो है आप लोगों को इसको यूज करना है, क्योंकि उससे जो है इसकी एब्जॉर्प्शन जो है बहुत ज़्यादा जल्दी से हो जाती है। अगर आप लोग जो है इसको खाना खाने के बाद जो है यूज करते हैं, या फिर जैसे आप लोगों के डॉक्टर बोलते हैं वैसे भी आप लोग जो है इसको यूज कर सकते हैं। तो डोज एंड ड्यूरेशन के रिलेटेड जो है आप लोगों को जो है डॉक्टर को जो है सजेस्ट करना है, जैसे डॉक्टर बोले वैसे ही आप लोगों को जो है इसकी डोज को लेना है और उतने ही ड्यूरेशन के लिए आप लोगों को जो है इसको यूज करना है। तो आप लोगों को जो है इसको दिन के टाइम में जो है यूज करना है, मॉर्निंग में आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। नाइट के टाइम में आप लोगों को जो है इसको यूज करना अवॉइड करना है, क्योंकि उससे आप लोगों का जो है स्लीप पैटर्न जो है वो डिस्टर्ब हो सकता है जब आप लोग जो है इसको नाइट के टाइम में यूज करेंगे। तो इसलिए आप लोगों को इसको जो है दिन के टाइम में ही यूज करना है। और आप लोगों को जो है इस मेडिसिन को जब आप लोग यूज करेंगे तो इसके दो घंटे पहले और दो घंटे बाद में आप लोगों को कुछ भी जो है किसी दूसरी मेडिसिन को यूज नहीं करना है। दो घंटे के अंदर अंदर जो है आप लोगों को किसी भी मेडिसिन को दूसरी मेडिसिन को यूज नहीं करना है। अगर कोई प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है, या फिर कोई चिल्ड्रन है, ऐसा कोई पीपल जिसको कि मेडिकल कंडीशन है, जिसकी मेन पहले से कोई बीमारी है, तो उसको जो है डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है इस सप्लीमेंट्स को यूज करने से पहले। Vitamin D three oral solution five M L जो है ये जो है विटामिन डी की जो है ये फॉर्म है और जो कि विटामिन डी के लेवल को आप लोगों के ब्लड के बीच में बढ़ा देता है और जिससे कि कैल्शियम का लेवल जो है आप लोगों के ब्लड के बीच में जो है बढ़ जाएगा और जो कि बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा मोर कैल्शियम्स को फूड से एब्जॉर्ब करने के लिए। अगर हम लोग जो है साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इससे जो है कॉन्स्टिपेशन जो है वो देखा जा सकता है, या फिर आप लोगों के ब्लड के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है वो बढ़ सकता है, आप लोगों के यूरिन के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है वो बढ़ सकता है, नौसिया हो सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, चेस्ट पेन हो सकती है। आज का जो करंट लाइफस्टाइल जो है तो उसके बीच में मोस्टली पीपल जो है एयर कंडीशनर ऑफिस के बीच में जो है स्टे करते हैं, हाउस के बीच में स्टे करते हैं, कार्स का जो है वो यूज़ करते हैं ज़्यादातर, और जिससे कि वो डायरेक्टली सन के एक्सपोजर में जो है वो नहीं आते हैं और जिससे कि उनके बीच में विटामिन डी की जो है एक तरह से कमी देखी जा सकती है। और ये जो है हर एक तरह की एजेस के बीच में जो है जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है देखी जा सकती है। और इस दौरान जो है बहुत ज़्यादा फ्रैक्चर जो है मसल्स के बीच में जो है वो आ जाते हैं, मसल्स के बीच में बहुत ज़्यादा वीकनेस जो है वो देखी जा सकती है। तो आप लोग जो है कुछ फूड प्रोडक्ट्स को जो है यूज़ कर सकते हैं अपनी डाइट्स के बीच में, जो कि गुड सोर्स होते हैं विटामिन डी के, जैसे कि कॉड लीवर ऑयल, चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, या फिर एग यॉक का यूज़ कर सकते हैं। विटामिन डी जो है तो जो हमारी स्किन के बीच में भी जो है ये बनता है। अगर आप लोग जो है डायरेक्ट सन के एक्सपोजर में जाएं तो आप लोग जो है 10 से लेके 3 बजे का जो समय होता है तो उसके बीच में आप लोग एटलीस्ट एक हफ्ते में दो टाइम जो है जाएं धूप में, 10 से लेके 30 मिनट तक जो है आप लोग खड़े रह सकते हैं धूप में, और जिससे कि आप लोगों की जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है एक तरह से वो उससे आप लोग एक तरह से बच सकते हैं। तो आप लोगों को कभी भी जो है इस मेडिसिन का ओवर डोसेज में यूज़ नहीं करना है। जितनी डोसेज के लिए आप लोगों के डॉक्टर ने आप लोगों को बोला है उतनी ही रिकमेंडेड डोसेज में आप लोगों को जो है इसको यूज़ करना है, क्योंकि अगर कोई भी पर्सन जो है इसको ओवर डोसेज में यूज़ करता है तो उससे जो है उसके बीच में वीकनेस जो है वो देखी जा सकती है, मेटालिक टेस्ट जो है उसके माउथ के बीच में उसको महसूस हो सकता है, वेट लॉस हो सकता है, मसल्स के बीच में पेन देखी जा सकती है, बोन्स के बीच में पेन जो है उसको हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन, नौसिया या फिर वोमिटिंग जो है उसके।